तो क्या हल चला है सुब दोस्तों का तो यार मुझे इतने कमेंट आते हैं इतने कमेंट साथ हैं वीडियो के नीचे लोग यह पूछते रहते हैं कि प्यार लफजों में कहां सीजन जो है इसका सीजन टू कब आ रहा है यह इसका पार टू कब आ रहा है तो इसके बार में पता आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें हर बंदा यार वीडियो को लाइक किया करें वीडियो पर कमेंज कम एक हजार लाइक होने चाहिए तो जैसे की आप सब को पता ही होगा कि यह ड्रॉमा असल में तुर्किड का ड्रमा है जो पाकिस्तान से च Purdue चैनल पर अर्दु सूस्राइट में चलेगा तो अपर इसकं ड्रमी का नाम है आऽ कर लफ्तान अनलमाज तो मैं ने यही सर्च गया एंटरेट पर के यह तरुके में यह ड्रामा सीजन थू इसका आ रहा है आरा है के नहीं आरा है तो बसके बाद यह डबिंग हो drayo पक्षान और इंडिया में चलेगा तो मैंने इंटरनेट पे देखा है काफी मैंने तरफ सर्च भी की है तो मुझे जो जहां तक मिला है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि इसका सीजन टू आएगा लेकिन एक जो रिजन मिली है जो मैंने ये तुर्की के ही किसी ने अप्लेट किया हुआ था कि जो है आसक लफजान नमाज यह जो प्यार लफजों में कहा है इसका सीजन टू जो है वो नहीं बनेगा जी हाँ आपने सही सुना कि इसका सीजन टू है वो नहीं बनेगा उसकी वज़ज़ भी बताई है उसकी बज़ा ये बताई है कि जो मुराथ है उसकी जो गर्फरेंड है बुसरा डेवैली उसका जो वो है वो मुराथ को इजाज़त नहीं देती कि वो हयात के साथ काम करे उसके कुछ होंगे परसन इशूज या जैलिसी फैक्टर भी कह सकते है जैसे के होगा उसमें कुछ ऐसा तो मैंने ये इंटरनेट पर लिखा हुआ है वहाँ पर मैंने देखा एक वबसेट पर तरकी की है वहाँ पर लिखा हुआ है तो इस वज़ा से इसका सीजन टू शायद ना बने क्योंके मुरात की जो गल्फरेंड है वो मुरात को हयात के साथ काम करने पर नहीं दे रही और यहीं वज़ा थी कि इन काफस में काफस में काफी मसला हुआ था तो हयात और मुरात ने इंस्टाग्राम पर जो अपनी एक बड़ा कामियाब रहा और पकस्तान इंडिया में बड़ा पसंद किया लोगों ने तो हम तो चाते हैं किसका सीजन टू बने लेकिन अभी तक ना उन्होंने इसका सीजन टू की फिल्मिंग या कास्ट जो है वो स्लेक्ट किया और ना ही इसकी जो है शूटिंग शूरू की अभी तक अभी तक इसका कुछ भी नहीं अगर यह ड्रमा बनना भी हुआ तो कम तो कम से कम इसको एक साल दो साल तक लगेंगे पाकिस्तान में चलने पकस आनुव चलने में चलने में तो जब तक हम को इंतिकार नहीं पड़ेगा तो देखते हैं कि क्या बनता है तो आसी लाइक हर कोई लाइक के भीना ना जाए